ओम शांति। सभी फॉलो फादर करने की ओर अच्छे कदम तेजी से बढ़ा रहे हैं। ब्रह्मा बाबा का जीवन हम सब के लिए सैंपल था। उनका चलना, बोलना, देखना, सुनना, कर्म करना, व्यवहार करना, प्यार देना, हल्के रहना, ये सब अपने में अनुपम थे और मनुष्यों से अलग उनकी पर्सनैलिटी थी। सदा ही ईश्वरीय नशे में खोए हुए, प्रभु प्रेम में मगन रहने वाले, संपूर्ण समर्पण बुद्धि से तपस्या करने वाले ये महान आत्मा थे। सचमुच उनका जीवन अनेकों के लिए, क्या सारे संसार के लिए ही प्रेरणा है। वैसे भी वे स्वयं प्रजापिता ब्रह्मा थे और बाबा ने एक बहुत सूक्ष्म बात बताई थी कि देखो उनका भाग्य कितना बड़ा है, इसलिए वो भाग्य विधाता बन गए कि सारे संसार में जो भी उन्हें फॉलो कर रहे हैं और आगे करेंगे, उन सब का शेयर उन तक पहुंचेगा। तो भाग्य में वृद्धि होती ही जाती है और जब किसी का भाग्य बहुत उज्जवल हो जाता है तो वो भाग्य विधाता बन ही जाते हैं। तो ब्रह्मा तो वैसे ही भाग्य विधाता के रूप में गायन है। हम सब भी कदम कदम पर उन्हें फॉलो करते चलें। बहुत सारी बाबा की धारणाएँ आपको पूरा वर्ष आती रही हैं। अब निराकारी, निर्विकारी और निरहंकारी स्थिति को भी हमें प्राप्त कर लेना है। ये हमारी संपूर्णता की पहचान है। जब हम देह से बिल्कुल न्यारे हो जाते हैं, लंबे समय से जब हम अशरीरीपन का अभ्यास करते हैं, डिटैच होते चलते हैं, तो हमारी स्थिति निराकारी बनती जाती है और आत्मा के सातों गुण इस स्वरूप में जागृत होने लगते हैं। तो बहुत अच्छा अभ्यास करेंगे। मैं एक बात सबको बार बार याद दिला रहा हूँ बाबा की, कि जो बहुत बहुत अशरीरीपन का अभ्यास करेंगे उनका विनाश विनाश काल में नहीं होगा, वो स्व इच्छा से देह छोड़ेंगे। ये बाबा की महावाक्य है, भगवान वाच्य है। तो ये अशरीरीपन का अभ्यास हमें बहुत चीज़ों से मुक्त कर देता है। इस पर हमें बहुत ध्यान देना है। निर्विकारी स्थिति के बारे में हम सब परिचित हैं। जब हमारा एक भी संकल्प व्यर्थ भी नहीं जाएगा, ना उसमें परचिंतन का हो, न ईर्ष्या द्वेष का हो, तब हम सभी अपनी संपूर्ण निर्विकारी स्थिति को प्राप्त करेंगे। हमारी लाइट बढ़ती जाएगी, हमारी चमक बढ़ती जाएगी। तो काम विकार की सूक्ष्म इच्छाओं का भी त्याग करते चलें, क्रोध भी शांत होता चले, संसारिक इच्छाएँ भी लोप होती चलें, मोहों की तो निरंतर हमें साधना करनी है और जैसे जैसे निराकारी स्थिति बढ़ेगी मोह भी छूटेगा। अहम, मैंपन, अभिमान, घमंड, ये सब छोड़ने ही हैं हमें। इन सबको छोड़कर हम संपूर्ण रूप से निर्विकारी बनते चलें। निर्विकारी आत्माएँ इस संसार में बहुत थोड़ी होती हैं, उनकी यहाँ उपस्थिति बहुत ही इम्पोर्टेंट है। वो इस सृष्टि के लिए श्रृंगार होते हैं, वरदान होते हैं। उनकी तो महत्ता ही अलग है। उनकी प्योरिटी के आधार से संसार को बल मिलता है। अनेक आत्माओं का देवत्व जागृत होता है और ऐसे ही हम निरहंकारी भी बनते चलें, हम नम्रचित होते चलें, स्वीट बनते चलें, बहुत अच्छी स्थिति को प्राप्त करते चलें, क्योंकि हमारी निरहंकारिता ही हमारी सौम्यता है, हमारे सुंदर चरित्र की पहचान है, हमारी महानता है। अगर किसी ज्ञानी और योगी में भी अहंकार बहुत रहता हो तो उसको लोग स्वीकार भी नहीं करते हैं। अहंकारी व्यक्ति के बोल भी दूसरों को कष्ट पहुंचाते हैं और उससे वाइब्रेशंस भी निगेटिव होते हैं, संगठनों में भी टकराव रहता है। इसलिए अपने को चेक करते हुए बहुत बहुत नम्र मैंपन और मेरेपन से मुक्त होते चलेंगे। इस वर्ष ये हम सबको पूरी तरह कर लेना है। तो सभी बाबा के इन तीन शब्दों को कहीं ऐसी जगह लिख लें जिन पर रोज दृष्टि जाया करे और संकल्प कर लें, यही हमारा लक्ष्य है। ओम शांति।